आप लोगों के साथ आज मैं शेयर करूँगी bhandare wale aloo tamatar ki sabzi। सबसे पहले हमने तीन हरी मिर्ची ले लिया, टमाटर ले लिया और थोड़ा सा अदरक ले लिया। छौंक के लिए हमने तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी और जीरा ले लिया। अब आलू हमने काट लिया। सबसे पहले हमने तो आलू को उबाला नहीं है, काट के छोटा छोटा पीस कर लिया, कच्चा आलू है। ये नमक, हल्दी और मिर्ची हमने साइड करके रख दिया। अब हमने सबसे पहले तेल के अंदर डाल देंगे तेज़पत्ता। तेज़पत्ता डालने के बाद हमें जो खड़ा मसाला लिया था हमने वो डाल देंगे। जीरा, दो इलायची डाला, दो लौंग डाला, एक दालचीनी का बड़ा सा टुकड़ा डाल दिया। डाल के मसाले की अच्छे से तेल के साथ थोड़ा सा चला लेंगे ताकि जो इसका खुशबू है वो सारा तेल में आ जाए। एक डाल दूँगी हरी मिर्ची। उसके बाद हमने जो आलू छोटा छोटा करके काट के धो के रख दिया था उसको डाल दूँगी। क्योंकि हमेशा देखी हूँ जब भी उबला हुआ आलू डालो ना तो सब्जी में कितना भी अच्छा करके बनाओ एक फीकापन रह जाती है, क्योंकि आपने आलू को उबाल के डाला है। तो मैं जब भी बनाती हूँ मेरे तरीका यही होता है कि मैं कच्चे आलू से बनाऊँ ताकि मेरी सब्जी में टेस्ट तो हो, लेकिन आलू जब मुंह में जाए तो आलू में भी एक चटपटा सा टेस्ट हो। फीकापन मुझे पसंद नहीं है ना मेरे बच्चों को, इसी वजह से हमने हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। तो हमने सबसे पहले आलू को डाला था, डाल के ढक के उसको बहुत अच्छे से उसका मॉइस्चराइजर को ख़त्म किया। फ्राई नहीं किया, ब्राउन होता है वैसा नहीं किया। इसकी जो पानी होती है, नया आलू है तो ज़्यादा होता है, तो इसलिए उसको अच्छे से उसको ढक के वो सॉफ्ट भी हो गया और उसकी ब्राउनपन आने नहीं दिया। उससे पहले ही उसको हमने ढक्कन हटा के अब हम डाल देंगे जो टमाटर, अदरक और हरी मिर्ची लिया था उसको। इसको मिक्सी में पीसा, क्योंकि ग्रेवी इसी का ही बनेगा। तो हमें जितना आलू लिया है उतना ही हमने देख के टमाटर लिया है, क्योंकि उससे थोड़ा छोटे साइज़ का होगा। आप देख लेना, थोड़ा टमाटर इसमें ज़्यादा पड़ता है। मैंने तो अपने हिसाब से लिया है, क्योंकि अगर बड़ा सा आलू है तो छोटा एक टमाटर लो, कि जितना आलू है उससे टमाटर हमेशा बड़ा बड़ा लेना होता है, कि आलू से छोटा टमाटर लो एक। लेके हमने जो नमक, हल्दी और मिर्ची रखा था उसको डाल के इसके ढक दिया, क्योंकि टमाटर में काफ़ी ग्रेवी है तो वो पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अभी हमने इसको पहले एक बार ढक दिया था, क्योंकि तब हमने मसाले को मिक्स नहीं किया। अब हमने इसको फिर दोबारा एक बार चला के ढक दिया। अभी देखो इसको बीच बीच में चलाना है, एक बार में अगर ढक के रख दोगे तो ये नीचे से जल जाएगा, तो इसलिए आपको बार बार उसको ओपन करना है और उसको बार बार करके एक बार करके चला देना है। तो टमाटर ढक के करोगे तो पक भी जाएगा अच्छे से, उसका सारा न्यूट्रिशन उसके अंदर भी होते। अगर ढक के सब्जी बनाते हो तो वो सब्जी का एक टेस्ट अच्छा होता है। और जितना मसाला है वो सब आलू के अंदर भी, क्योंकि हमने नमक मिर्ची सब कुछ डाला हुआ है तो सारा आलू एब्जॉर्ब करेगा ना, तो सब्जी में थोड़ा टेस्ट ज़्यादा होता है।
इसलिए मैं ढक्कन खोल खोल के बार बार अच्छे से इसको चला रही हूँ। अभी हम फिर दोबारा ढक दूँगी। देखो जब तक इसमें से ऑयल ना छूटने लगे ना, देखो अभी क्या है, ऑयल छूटने लग गए तो हमने गर्म पानी डाल दिया। मैं तो गर्म पानी डालती हूँ, आपको जैसे दिल कर वैसा कर सकती हो। मुझे थोड़ा सा टाइम कम होता है इसलिए मैं शॉर्टकट में डालती हूँ और टेस्ट भी होता है ज़्यादा, तो इसलिए मैं हमेशा इसमें सब्जी में गर्म पानी डालती हूँ। तो गर्म पानी डाल के उसको, क्योंकि आलू और भी पकेगा तो पानी तो थोड़ा चाहिए, इसलिए हमने अच्छे से उसको मिला के पाँच मिनट के लिए ढक दिया था। उसके बाद हमने इसमें जीरा और धनिया का पाउडर जो मैं रोस्ट करके पीस के रख देती हूँ सिलपट्टे में, वो मैंने एक चम्मच डाल दिया। अब हमने उसको एक चम्मच से थोड़ा सा लेके ना उसको टेस्ट किया, क्योंकि टमाटर भी डाला हुआ है, नमक भी, सब कुछ। जब हम अमचूर पाउडर डालें तो वो हमारे सब्जी में ना खट्टापन ज़्यादा हो ना नमक ज़्यादा हो, तो हमने अच्छे से टेस्ट करके उसके बाद हमने अमचूर पाउडर डाला ताकि हमारे सब्जी में बराबर सब कुछ हो। तो देखा, एक नाइफ से हमने देखा आलू बिल्कुल पिघल चुका है। उसके बाद हमने एक मैश करने वाला लिया और उसको अच्छे से दबा दिया। अगर इस सब्जी को आप लास्ट में कटोरी में देखो तो आपको पता भी नहीं चलेगा क्या मैंने बॉयल आलू लिया या मैंने कटा हुआ आलू लिया, क्योंकि आप अगर बॉयल आलू लास्ट में देखते हो सब्जी देखने में ऐसा होता है, लेकिन टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है। अभी हमने सब्जी मैश करके डाल दिया इसमें कस्तूरी मेथी, क्योंकि इसमें टमाटर ही है सिर्फ और अदरक, इसलिए कस्तूरी मेथी से इसकी जो खुशबू है, स्वाद है, चार चाँद लगती है। हमने इसमें थोड़ा सा ऐड किया है हल्का सा घी, क्योंकि इसमें चटपटा भी है, मिर्ची भी है, सब कुछ है, तो स्ट्रक्चर स्मूदी कर देता है अगर आप एक चम्मच घी डालते हो। हमने तो डाला है, कुछ लोग चीनी भी डालते हैं, लेकिन हमें चीनी पसंद नहीं तो हमने थोड़ा सा घी डाला है। देखो सब्जी का कलर बहुत सुंदर है, खाने में उतना ही मज़ेदार है। हम तो बहुत बार एंजॉय किए, आप भी बनाइए, खाइए और कमेंट में आके बताइए आपको ये बिना उबले हुए bhandare wale aloo कैसा लगा। ज़रूर बनाइएगा, उबाल के तो आपने काफ़ी बार बनाया होगा। हमने आज खीर भी बनाया, पूरी भी बनाया, इसीलिए हमने ये आलू की सब्ज़ी बनाया। हम आज इस सब्ज़ी को एंजॉय किए। कल आपके लोगों के साथ ये खीर की रेसिपी भी शेयर करूँगी। बनाइए, ज़रूर बताइएगा कैसे।